हेलो दोस्तों, मैं अंजली एक नया वीडियो लेकर आई हूँ आज हम हैरी पोर्टर एंड सॉर्सरोर्स स्टोन मुवी की पूरी कहानी जानेंगे तो मुवी शुरू होती है राप में खाली सडक पर खूम रहे एक बूडे से आदमी एल्बस डंबल डोर से जो अपनी डिल्यूमिनेटर से लैंब हुजा रहे होते हैं वहाँ एक बिल्दी आती है जो दरसल प्रोफेसर मैक कॉनिकल होती है वो वहाँ पर किसी का वेट कर रहे होते हैं और बात कर रहे होते हैं ऐसे बच्चे के बारे में जो जिन्दा बच गया था थोड़ी देर में एक विशालकाय आदमी जो की हैगरिट होता है बच्चे को लेकर उन्हें देता है जिसे वो डरसली जाम के फैमली के दरवाजे पर छोड़ देते हैं ये बच्चा हैरी पॉटर होता है सेडियों के नीचे के अलमारी हैरी का सोने का कमरा था पिटूनिया और वर्णन जो की उसके मौसा मौसी होते हैं उसके साथ भयंग कर वैवार करते थे और उनका एक बेटा होता है डड़ी जो हैरी को बच्चपन से बहुत मारता पीटता और परिशान करता है आज डड़ी का 11th बर्डे होता है अब पूरा परिवार जो जाता है जहां रेप्टाइल एरिया में जो के सबसे बड़े साप को सोता देख डड़ी उसे बोरिंग कह कर वहां से चला जाता है हैरी को पता था कि ऐसे अकेले में रहे कर कैसा फील होता है और वो ये बात साप को बता देता है उसे हैरानी होती है कि साप उसके बाद समझ कर उसके सवालों का जवाब देता है और ऐसा होते डटली देख लेता है और धक्का मार कर हैरी को गिरा देता है हैरी गुस्से में पलट कर उसे देखता है तो साप वाला कांच गायब हो जाता है और साप वहां से निकल कर चला जाता है इस कारण वर्नौन हैरी को उसके सीडियों के नीचे के अलमारी में बंद कर देते हैं कुछ दिन बाद हैरी के नाम एक चिठी आती है पर वर्नौन वो चिठी न जाने क्यों हैरी को नहीं देते पर चिठी आना बंद नहीं होती उल्लू के माध्यम से हर तरीके से कोई हैरी तक चिठी पहुचाना चाता था और हैरी को चिठी ना मिले इसलिए वर्णौन पूरी फैमिली को वहाँ से दूर समुंदर के बीच एक जोपड़ी में ले जाते हैं आज रात 12 बजे हरी 11 साल का होने वाला था पर किसी को भी परवा नहीं थी पर 12 बजते ही जोपड़ी का दर्वाजा उखड जाता है और वही भीम का आदमी हैगरिट अंदर आता है वो Harry को बड़े विश करके उसे केक भी देता है वो Harry को बताता है कि वो Rubius Hagrid है Hogwarts का गेम की पर वो Harry को ये भी बताता है कि Harry के पेरंट्स दमाके में मर गए थे जबकि Dursleys ने उसे कहा था कि वो कार एक्सिडेंट में मरे थे और सबसे बड़ी बात वो Harry को बताता है कि Harry एक जादूगर है वो उसे चिठी देता है जिसमें लिखा होता है कि उसे Hogwarts जादूगरी के स्कूल में एकसेप्ट कर लिया गया है और अब वो वहाँ आगे की पढ़ाई करेगा डर्सलीज मना करते हैं कि वो Harry को कहीं नहीं जाने देंगे ताकि वो पिटूनिया की बेहन की तरफ फ्रीक ना बन जाए पर Hagrid उन्हें धमका देता है कि डर्सलीज जैसे मगल यानि वो लोग जो जादू ना कर सकते हों उसे रोक नहीं सकते Harry अगले दिन Hagrid के साथ लिकी कॉल्टॉन जाता है जो कि एक पब होता है ताकि वो जादू गरी का समान खरीच सके और वहां Harry को पता चलता है कि वो कितना फेमस है और इस विजर्डिंग वर्ल्ड में हर कोई उसे जानता था वहां उसे प्रोफेसर कुरिल भी मिलते हैं जो Harry को सकूल में पढ़ाने वाले थे वहां ही उसे सीक्रेट रस्ता पता चलता है डायोगन एली जाने का जहां जादू गरी का सारा समान मिलता था सबसे पहले हैगरिट हैरी को ग्रीन गॉट्स ले जाता है जो कि जादू करों का बैंक होता है और हैरी को पता चलता है कि उसके मम्मी पापा उसके लिए पूरा ख़जाना छोड़ गए थे वो एक और वाल्ट में जाते हैं जहां से हेगरिट एक पोटली उठाता है पर हैरी को बताता नहीं है कि उस पोटली में क्या है फिर वो लोग जादूगरी के समान खरीते हैं और फाइनली वांड खरीतने जाते हैं जहां ओलीवेंडर वार्ड मेकर हैरी को बताता है कि उसके वार्ड में भी वही फीनिक्स का पंक है जो उस जादूगर के वार्ड में था जिसने उसके सिर पर वो निशान दिया था हैगरिट हैरी को हैट्विग नाम की एक सुन्दर सफेद उल्लू भी गिफ्ट करता है जब हैरी हैगरिट से निशान और बेरेंट्स की मौत के बारे में पूछता है तो हैगरिट हैरी को बताता है कि वाल्ड मौट नाम के डर्क विजर नहीं यह सब किया था जिसका कोई नाम नहीं लेता सब उसे तुम जानते हो कौन नाम से बुलाते हैं और उससे आज तक हैरी को छोड़ कर और कोई नहीं बचपाया इस कोशिश में वर्डमोर्ट गायब हो गया था और सब मानते थे कि वो चला गया है पर उसे लगता है कि वो वापस जरूर आएगा हैगरेट को वो पोटली टंबल टोर को देने जाना था इसलिए वो हैरी को एक ट्रेन की टिकेट दे जाता है जिसमें हॉकवर्स एक्सप्रेस से हैरी हॉकवर्स पहुचता पर टिकेट पर प्लेटफॉर्म नंबर पॉने दस लिखा होता है हैरी को स्टेशन पर प्लेटफॉर्म समझ में नहीं आ रहा होता पर वहां उसे एक औरत अपने बहुत से लाल बालो वाले बच्चों के साथ दिखती है अपने दस और मगल्स की बात कर रही होती है उस ओरत की हेल्प से हैरी को पता चलता है कि बेरियर में सीधा गुसना है और आप प्लेटफॉर्म में पहुच जाओगे हैरी सही प्लेटफॉर्म पर पहुच जाता है और ट्रेन में चड़कर एक खाली कमपार्टमेंट में बैठ जाता है कुछी देर में उन लाल बाल वाले बच्चों में से सबसे छोटा लड़का रॉन वीजली हैरी के पास आकर बैठता है और हैरी और रॉन में जल्दी ही दोस्ती हो जाती है कुछ देहर में ट्रॉली विच आती है और हैरी बहुत से स्वीट्स खरीद लेता है और रॉन के साथ शेयर करके खाने लगता है ये स्वीट्स भी विजर्डिंग वर्ल्ड के होते हैं, नॉर्मल वर्ल्ड से अलग रॉन के पास एक स्कैबस नाम का मोटा तगड़ा चुहा भी होता है जिसका रंग बदलने के लिए रॉन के मस्खरे जुड़वा भाईयों ने एक मंत्र दिया होता है रॉन हैरी को वो जादू दिखाने ही वाला होता है कि तभी वहाँ एक लड़की आ जाती है ये हमाईनी क्रेंजर होती है जो नेवल नाम के लड़के के मेंड़क को ढून रही होती है रॉन का जादू फेल हो जाने के कारण वो खुद जादू करके हैरी के सैलो टेप लगे चश्मे को ठीक कर देती है रात हो जाती है और वो सब हॉग्समेट स्टेशन पहुशते हैं जहां हैगरिट सब का वेट कर रहा होता है और वहां से बोर्स में बिठा कर वो फर्स्ट इयर के सभी बच्चों को हॉग्वर्स कैसल ले जाता है सीडियों के उपर प्रोफेसर मेक कॉनिकल खड़ी होती है जो बच्चों को बताती है कि उन्हें चार हाॉसेज में से किसी एक हाॉस में चुना जाएगा वहां एक पीले बालो वाला लड़का ड्रेको मेलफॉय अपने चम्चे जैसे दोस्त क्रैब और गॉयल के साथ हैरी के पास आकर उससे दोस्ती करने का कहता है पर हैरी मना कर देता है क्योंकि उसने रॉन को गरीब कहकर उसकी बेज़ती की होती है हाउस में चुने जाने के लिए बच्चों के सिर पर सौटिंग हैट रखा जाता है रान, हमाईनी, हैरी सब ग्रिफिन डोर में चुन लिए जाते हैं ड्रेको मेलफॉय स्लिदरिन में चुना जाता है जिस पे रॉन हैरी को बताता है कि सभी शैतानी जादूगर स्लिदरिन से आते हैं हैडमास्टर डंबर डोर बच्चों को रात में घूमने फॉबिडन फॉरेस्ट में जाने और तीसरी मंजिल के एक स्पैसिफिक गलियारे में घूमने का मना करते हैं सामने एक टीचर बैठे होते है प्रोफेसर कुरिल के पास जिनकी तरफ देखते ही हैरी के स्काव में दर्दोने लगता है हैरी को पता चलता है कि हॉगवर्स में पेंटिंग्स हिलती है वहां घोस्ट भी रहते हैं अपने हाउस के कॉमन रूम में जाने के लिए उन्हें पेंटिंग को पासवर्ट बताना पड़ता है और बहुती शानदा डिनर के बाद हैरी अपनी डॉमेटरी में चला जाता है अगले दिन मैक गॉनिकल के क्लास में वो रॉन के साथ जाता है अगली कलास प्रोफेसर स्नेप की होती है हैरी को लगता है कि स्नेप उसे न जाने क्यों बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे और उससे जान बुचकर टफ कोशन पूछते हैं जिनका जवाब हैरी नहीं दे पाता हलाकि सारे कोशन्स के आंसर्स हमाई नहीं जानती थी इस कारण स्नेप ग्रिफिंडोर के पॉइंट्स भी कम कर देते हैं ब्रेक में सीमस टीक और रम में चेंज करने की नाकाम्याब कोशिश कर रहा होता है तबी वहाँ उल्लू समान लेकर आते हैं जिसमें नेवल की दादी ने उसे रिमेंबरॉल भेजा होता है क्योंकि नेवल बहुत ही भुलककर लड़का था हैरी को न्यूस पेपर में पता चलता है कि ग्रीन गॉट्स की उसी वर्ल्ड को लूटने की कोशिश की गई थी जिससे उसी दिन की सुबा हैरी और हेगरिट वो पोटली लेकर आये थे अगली क्लास फ्लाइंग लेसन की होती है जहां नेवल कलती से उनने लगता है और गिर कर उसकी कलाई की हट्टी तूट जाती है मैडम हूच उसे मैडम पॉंफरी के पास हॉस्पिटल ले जाती है पर पीछे से ड्रेको और हैरी के बीच लडाई सी हो जाती है जिसमें ड्रेको नेवल के रिमेंबरॉल को हवा में फेकता है हैरी उस बॉल को पकड़ लेता है पर ऐसा करतुवे मेक कॉनिकल देख लेती है वो हैरी को ले जाकर ओलिवर वुड से विलाती है और बताती है कि हैरी ग्रिफिंडोर के कुईडिश टीम का अपना याँख होजी यानि सीकर है हैरी को कुईडिश टीम में ले लिया जाता है जिसका कैपटन ओलिवर वुड होता है और रॉन के ट्विन ब्रदर्स फ्रेट और जॉर्ज भी टीम में होते है जल्दी ही ये खबर पूरे स्कूल में फैल जाती है कि हैरी अब कुईडिश टीम में है हैरी को लगता है कि वो ये सब कैसे करेगा पर हर्माइनी जो ये बात सुन रही होती है उन दोनों को ट्रॉफी रूम में ले जाती है और दिखाती है कि हैरी के पिता जेम्स भी क्विडिच खिलाडी थे लोटते समय वो तीनों गलती से थर्ड फ्लोर के उस विंग में चले जाते हैं जहां जाना मना था और वहां उनका सामना एक थ्री हेड़ेड डॉग से होता है वो किसी तरह वहां से बचकर निकलते हैं ओलिवर वोड हैरी को क्विडिच के रूल सिखाता है और ये भी कि हैरी का काम गोल्डन स्निच यानि सुनहरी गेंद को पकड़ना है अगली क्लास चाम्स की होती है जिसमें विंगार्डियम लिवी ओसा चाम्स सिखाया जाता है जिससे चीजों को हवा में उड़ाया जा सक रॉन गलत तरीके से स्पेल कर रहा होता है हर्माईनी उसे रोकती है और खुछ सेक्सेस्फुली उस पंग को उड़ा देती है जो उन सभी को दिये गए थे रॉन बुरा मान जाता है और उसका मजाग बनाता है और कहता है कि इसी लिए हर्माईनी का कोई दोस्त नहीं जिसे वो सुन लेती है और रोती हुई वहाँ से चली जाती है ये दिन हेलोईन का होता है और रात में सब बच्चे जब जशन मना रहे होते हैं हर्माईनी वहाँ नहीं होती नेविल बताता है कि पार्वती पार्टिल ने उसे बताया कि उसने खुद को लड़कियों के बातरूम में बंद कर लिया है और वो वहां रो रही है तबी वहां प्रोफेसर कुरिल आते हैं और बताते हैं कि तैखाने में एक मांटन ट्रॉल आ गया है और बेहोश हो जाते हैं सबी बच्चों को उनके कॉमन रूम में भेजा जाता है पर हैरी और रॉन जो जानते थे कि ये हर्माईनी बातरूम में उसे बचाने के लिए तैखाने के बातरूम में जाते हैं ट्रॉल हर्माईनी को मारने ही वाला होता है कि रॉन और हैरी मिलकर उसे बचा लेते हैं में गॉनिकल, कुरिल और स्नेप वहाँ पहुँशते हैं में गॉनिकल के फटकाने पर हरमाईनी जूट बोल देती है कि ये सब उसकी गलती थी और रॉन और हैरी को सजा मिलने से बचा लेती है और उस टाइम से ही उन तीनों में गहरी दोस्ती हो जाती है अगले दिन नाचते में हैरी हमाईनी को अपना डाउट बताता है कि जरूर स्नेप तीन मूँ वाले कुत्ते के पास गया था और कुत्ते ने उन्हें काट लिया इसलिए वो लंगडा कर चल रहे है और जरूर स्नेप वो चीज लेने गए होंगे जिसे वो और हैगरेट ग्रीन कोर्स की तीजोरी से निकाल कर लाए थे तबी वहाँ उल्लू एक पैकेट लेकर आता है और उसे खोलने पर हैरी देखता है कि प्रोफेसर मैक कॉनिकल ने उसे नई निमबस 2000 जो कि सबसे तेज उनने वाली जाडू होती है दी होती है अगले दिन क्वेडिच का मैच होता है ये मैच स्लेदरिन के खिलाफ होता है ग्रिफिंडोर वाले लीड कर रहे होते हैं पस स्लेदरिन वाले चीटिंग से कीपर वुड को गायल कर देते हैं और ग्रिफिंडोर की टीम से आगे निकल जाते हैं तबी हैरी की ज़ाडू बेकाबू हो जाती है और उसे गिराने लगती है। हमाइनी दूरबीन से देखती है कि स्नेप कुछ बुद्धुदा रहा है। वो जाती है और स्नेप के चोगे में आग लगा देती है। जिस्से आसपास बैठे कुरेल और बागी के टीचर्स का ध्यान भटक जाता है और हैरी की ज़ाडू नॉर्मल हो जाती है। हैरी स्निच को पकडने जाता है पर बैलन्स बिगणने से वो गिर जाता है लेकिन लास्ट मॉमेंट पर वो गोल्डन स्निच को अल्मोस्ट निगल जाता है इसलिए स्निच को पकड़ लेने के कारण ग्रिफिंडोर की टीम मैच जीत जाती है नेक्स्ट ए हमाइनी हैगरेट को बताती है कि स्नेप ही जाडू पर जादू कर रहा था और हैरी कहता है कि वो उस तीन सिरवाले कुटे के पास भी गया था हैगरेट शॉक हो जाता है कि फलफी के बारे में तीनों को कैसे पता और कुटा किसकी रखवाली कर रहा है ये डंबल डोर और निकलस फ्लमेल का आपसी मामला है हालाकि Hagrid को समझ में आ जाता है कि उसे ये नहीं कहना था अब Harry, Ron और Hermione Nicholas Flamel के बारे में ढूनना शुरू कर देते है Christmas के छुटियां शुरू हो जाती है Harry, Ron के साथ चैस खेल रहा होता है जिसमें वो बुरी तरह से हार रहा होता है और Hermione ये कहकर घर चली जाती है कि छुटियों में Flamel के बारे में तुम लोग ढूनते रहना खासकर लाइबरेरी के restricted section में अगले दिन Christmas पर Ron और Harry presents खोलते हैं जिसमें Harry को कोई एक चोगा बेजता है जो उसके पिता का होता है ये एक invisibility cloak होता है रात में Harry उस चोगे को पहन कर लाइबरेरी के restricted section में जाता है पर उसे कहीं भी Flamel के बारे में कुछ भी नहीं मिलता अवाज होने के कारण वहाँ फिल चा जाता है और Harry वहाँ से भागता है पर रस्ते में उससे स्नेप और कुरिल दिखते हैं जहां स्नेप कुरिल को धमका रहे होते हैं Harry बचने के लिए एक room में घुच जाता है जहां उसे mirror of Erisat दिखता है जिसमें उसे उसके parents नजर आते हैं वो Ron को उठा कर साथ ले जाता है पर Ron को उसमें कुछ और दिखाई देता है Ron दिखता है कि वो head boy है और Quidditch टीम का captain है Harry अब हर रोज उस room में जाने लगता है अपने parents को देखने पर फिर टंबलडोर वहां आ जाते हैं और Harry को बताते हैं कि ये mirror इंसान के deepest desire बताता है और क्योंकि इस mirror के कारण कई लोग पागल हो गए है इसलिए इस mirror को हटाया जा रहा है और Harry उसे ना ढूंडे छुटिया खतम हो जाती है और सारे students वापस आ जाते हैं Ron चॉकलेट फ्रॉक कार्ड देखता है और उसमें टंबलडोर का कार्ड होता है जिसमें लिखा होता है कि उन्होंने Nicholas Flamel के साथ मिलकर कई काम की हैं हमाईनी को याद आ जाता है और वो लाइबरेरी जाकर एक बुक निकालती है जो उसने काफी टाइम पहले दिल बहलाने के लिए पड़ी थी उसमें बताया होता है कि Nicholas Flamel ने पारस पत्थर बनाया है जिससे किसी भी मेटल को जानते हैं Hagrid उन्हें अंदर बुला लेता है अपने घर में जहां उसका कुत्ता फैंग भी होता है Hagrid वहां केटली में एक अंडे को गर्म कर रहा होता है वो ड्रैगन का अंडा होता है उसमें से एक ड्रैगन का बच्चा बाहर आता है जिसका नाम Hagrid नौबट रखता है यह अंडा उसे एक अजनवी पप में दे गया था पर यह सब ड्रैगो खिड़की से देख लेता है और जा कर प्रोफेसर मैक कॉनिकल को बता देता है मैक कॉनिकल रात में गूमने के कारण सभी के 50 पॉइंट कम कर देती है और उन चारों को डिटेंशन भी दिया जाता है डिटेंशन में उन्हें Hagrid के साथ जंगल जाना होता है क्योंकि कोई यूनिकॉन्स को मार रहा होता है उनका खून पीने के लिए उन्हें एक घायल यूनिकॉन मिलता है और उसके उपर कोई उसका खून पीरा होता है ड्रेको जैसे ही चिला कर वहां से भागता है खून पीने वाला आदमी हैरी की तरफ उसे मारने के लिए आता है पफीरेंज नाम का एक सैंट ऑँ हैरी को बचा लेता है और बताता है कि यूनिकॉन का खून जादू ही होता है और इसे पीने से आपको अधूरी ही सही पर जिन्दगी मिलती है हैरी को अंदाज़ा हो जाता है कि कहीं ये वॉल्डेमोट का ये काम तो नहीं हैरी रॉना हमाईनी को ऐसास हो जाता है कि जब तक डंबर डोर आसपास हैं वॉल्डेमोट हैरी का कुछ भी नहीं बिगार सकता उन लोगों के एक्जाम खतम हो चुके होते हैं पर हैरी के निशान में डिटेंशन वाली रात से ही दर्ध शुरू हो जाता है हैरी को याद आता है कि हैगरिट ने उसे बताया था कि वो एक ड्रेगन पालना चाता है हैरी को कुछ समझ आता है और वो हैगरिट से पूछता है कि वो अंडा हैगरिट को किसने दिया था हैगरिट बताता है कि उसने ये गेम में जीता था उसने अजनवी को ये बता दिया था कि फलफी को पालने के बाद ट्रैगन को पालना कोई बड़ी बात नहीं जिसे फलफी को शान्थ करने के लिए उसे म्यूजिक सुनाना होता है कि अ कुछ बता देगा कि फ्रस ने पत्थर चुराने के कोशिष कर रहा है पर उसे पता चलता है कि डंबर्डोर स्कूल में नहीं है उन्हें जरूरी काम से कहीं जाना पड़ा है अब वक्त आ गया था कि ये तीनों ही पत्तर को स्नेप को लेने से पहले खुद ले ले वरना स्नेप उसे वर्डेमोट को दे देगा और वर्डेमोट वापस आ जाएगा वो इन्विसिबिलिटी क्लोक लेने जाते हैं पर नेविल उन्हें रोकता है कि इससे हाउस पॉइंट्स कम होंगे पर हरमाईनी उसे स्पेल से रोक देती है वो तीसरी मंजिल पर जाते हैं और जैसे ही फलफी के पास जाते हैं वो देखते हैं कि फलफी अल्रेडी सो रहा है वो उसके नीचे चोर दर्वाजे में से गुशते हैं और एक पेड़ पर गिरते हैं जो कि डेविल स्नेयर होता है हमाईनी की सूजबूट से वो वहाँ से निकलते हैं फिचाबी को पकड़ते हैं जो जातू से पंग के सहारे उड़ रही होती है और एक रूम में पहुशते हैं जहां वो चेस बोट के उपर खड़े होते हैं वहार रॉन के स्किल्स के कारण वो चेस जीत जाते हैं पर इसमें रॉन घायल हो जाता है हैरी हमाईनी को कहता है कि वो रॉन को वापस ले जाए और हैरी खुद आगे बढ़ जाता है और फाइनली एक रॉन में पहुचता है जहां बीचों पीच मिरर आफ हैरी सेट रखा होता है और उसके सामने क्विरिल खड़ा होता है वो क्विरिल ही था जिस्ते ट्रॉल को गुसाया था हैरी को जाडू पर से गिराने की कोशिश की थी हैरी खुद को मिरर में देखता है और इस बार उसे अपनी जेब में पारस पत्थर दिखता है हैरी को एक और अवाज सुनाई देती है कि मुझे बात करने दो कुरिल अपनी पकड़ी खोलता है और उसके सिर के पीछे वोल्डेमोट का चहरा होता है कुरिल उस पर हमला कर देता है पर हैरी जैसे ही खुद को बचाने के लिए कुरिल को पकड़ता है हैरी समझ जाता है और वो उसका चहरा पकड़ लेता है और इस प्रोसेस में कुरिल की मौत हो जाती है और उसके अंदर से वाल्डेमोट की आत्मा निकल कर भाग जाती है हैरी बेहोश हो जाता है जब उसकी आख खुलती है तो वो हॉस्पिटल में होता है वहाँ डंबलडोर उससे मिलने आते हैं बताते हैं कि जिस रात उसकी मा ने हैरी को बचाने के लिए अपनी जान दी थी तो सेक्रिफाइस के कारण हैरी के अंदर कुछ शक्तियां आ गई थी और उसी कारण कुरिल हैरी के टच को बरदाश नहीं कर पाया और मारा गया हैरी वापस जाकर रॉन और हमाईनी से मिलता है जो बिल्कुल ठीक होते है अब साल का आखरी जशन हो रहा होता है जहां स्लिदरिन हाउस कब जीत जाता है ग्रिफिंडोर फॉर्थ पोजिशन पर होता है पर डंबलडोर एंड में कुछ पोइंट्स देते हैं रॉन को चेज के लिए 50 पोइंट, हमाईनी को इंटेलिजन्स के लिए 50 पोइंट और हैरी को बहादूरी के लिए 6 पोइंट या तक कि वो नेवल को भी 10 पोइंट देते हैं बहादूरी के लिए और इस तरह ग्रिफिंडोर फर्स पोजीशन पर आकर हाउस कप जीत जाता है रात में जश्न मनाने के बाद अगले दिन वो सभी होगवर्स एक्सप्रेस से घर चले जाते हैं